आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मित्रो इस स्रिष्टी में भगवान ने, मा प्रकृती ने, इश्वर ने इतनी अद्भुत सक्तियां दी है कि अगर हम उन सक्तियों को सही तरीके से समझ जाएं, प्रकृती की रहस्य को समझ जाएं, तो बड़ी आसानी से हम मन चाहे कारे को कर सकते हैं हर कारे में सफलता हर कारे में सिध्धी पंच महाबूत व्यक्ति का सबसे असली भगवान है धर्तिमा वायू जल इसके बिना न तो जिन्दगी चल सकती है न तो रह सकती है वायू तद्व अर्थात हवा, अगर मैं कहलूं कि आपको बिना आक्सिजन के रहना है तो आप कितने मिनट या फिर कितने सिकन्ट तक रह सकते हैं कोई भी इंसान या प्राणी जादा से जादा एक दो मिनट या फिर कोई सिद्ध भी है तो दस से पंदरा मिनट तक ही अपने स्वास को रोक सकता है उसके बाद उसका मरना सुनिस्चित है तो इसका मतलब यह है मित्रों कि भगवान ने जो स्रिष्टी में चीजे दी है माप्रकृती ने दिया है उसका पहले धन्यवाद करें यह अद्भूत चीजे हमें फ्री में मिला हुआ है लेकिन इसके बिना जिंदगी नहीं चल सकती अब इसी वायूत अत्त्तों का प्रयो अपना जब जरूरी हो तभी करें करना क्या है वायूत तक्तों में एक अद्रिश सक्ति विलीन होती है आप इसे समझ नहीं पाएंगे बस इस तरह से समझे जिस प्रकार प्रित्वी में ही इसी प्रित्वी में भगवान राम कृष्ण भगवान संकर भगवान विष्ण अर्थात अगर उदारण के रूप में देखो तो भगवान श्रिक्रिश्न को जब दिएत्याक करने के बाद जलाये गया है तो वो विलीन कहां पर हुआ है यहीं तो है न हवा में हवा में आया था हर हवा में चला गया